सो दोस्तों, ये हमारे पास hikvision का ip camera है और इसको करना है हार्ड रीसेट। तो फटाफट हम इसके बैक साइड देखेंगे तो हार्ड रीसेट वाला ये ऑप्शन आपको दिख जाएगा और इसमें एक एसडी कार्ड डाल सकते हैं और ये एक बटन आपको दिख जाएगी जो हमें दबाना है पावर लगा करके 20 से 25 सेकेंड तक। तो हम पहले तो पावर लगाएंगे, तो यहाँ पे पावर अभी नहीं लगी है तो पावर लगा दे रहे हैं यहाँ पे, तो पावर लग चुकी है और यहाँ पे देखिए ब्लिंक हो रहा है, ग्रीन लाइट और येलो लाइट जल जाएगी। उसके बाद आपको जो रीसेट वाला बटन है उसको दबा के रखना है 20 से 25 सेकेंड तक। उसके बाद फिर छोड़ देना है उस बटन को। तो बटन को मैंने छोड़ दिया है और फिर ये रीस्टार्ट होगा। तो यहाँ पे अभी जो है ग्रीन लाइट जल रही है, यहाँ पे आपको ऑरेंज लाइट दिख जाएगी। तो ऑरेंज लाइट जल चुकी है, एक बार ब्लिंक हुई है। और हम आ जाते हैं अपने पीसी में और पीसी में SADP टूल ओपन किया तो यहाँ पे इनएक्टिव ip camera आ गया है, इसको हमें सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको नया पासवर्ड बना लेना है। जो चाहे आप पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं और वही पासवर्ड आपको कंफर्म करना होगा। तो पासवर्ड यहाँ पे बन चुका है और यहाँ पे वही पासवर्ड हम कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद एक्टिवेट पे क्लिक कर लेंगे तो हमारा ip camera एक्टिवेट हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।